रश्मे दिसाई की एंट्री के साथ ही एकदा कपूर ने क्या तेजस्वी प्रकाश को बड़ा धोका दे दिया आखिरकार ऐसा क्या हुआ है हम आपको टीवी तमाशा पर बताने जा रही हैं लेकिन अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे रश्मी दिसाई की नागिन 6 में लाल नागिन बनकर एंट्री हो रही है लेकिन रश्मी की एंट्री के साथ ही खबर आ रही है कि तेजस्वी के साथ बड़ा धोका हुआ है अखिर ऐसा क्या कर दिया है एक ताने अगर सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पर लगातार ये दावा किया जा रहा है कि रश्मी दिसाई तेजस्वी प्रकाश से तीन गुना जादा फीस ले रही है और लगातार फैंस इस बात को डिसकस कर रहे है सोहिल लिखते हैं एक्सक्लूजिव रश्मी दिसाई इस चारजिंग थ्री टाइमस मोर देन लीड ओफ नागिन सिक्स तेजस्वी इस डिसीजन से बिलकुल खुश नहीं है और उर्सका मेकर के साथ आरग्यूमेंट हुआ है जिसके बाद उसने नागिन छे के स्विमिंग पूल में जंप कर लिया है तो कही न कहीं ये ट्वीट बताता है कि यहाँ पर तेजस्वी का मजाग बनाया जा रहा है इसी ट्वीट के जवाब में एक फैन लिखती है तेजस्वी को ट्रोल करना बंद करो तुम्हे रोकना है तो रोको तुम रश्मियंस अपनी हरकतों से बाज नहीं आओगे नेहा लिखती है प्लीज डॉन्ट स्प्रेड नेगेटिविटी इट में भी परसन प्रॉम सम थर्ट फैन्डम रियल फैन के नेवर डू इट शोना लिखती है तेजा से तीन गुना एक्सपेंस है अब उतना चार्ज नहीं करेगी तो बेस्ती नहीं हो जाएगी तो कहीं न कहीं अब फैन्स इस बात का दावा कर रहे हैं कि रश्मी दिसाई ने तेजस्वी से तीन गुना जादा फीस ली है हाला कि इन खबरों में कितनी सचाई है ये तो नहीं पता लेकिन इस बात को लेकर लगातार दो फैन्डम अब आमने सामने है आप इस पर क्या कहना चाहेंगे कमेंट जरूर कीजेगा